जो है AC ka copper pipe है अपने को तो आज की वीडियो में अपन बात करेंगे इंडोर से आउटडोर को जो अपन कॉपर पाइप डालते हैं ना तो वो मिनिमम कितना रखना और मैक्सिमम कितना रखना। मिनिमम मतलब छोटा पाइप, छोटे से छोटा कितना पाइप रख सकते हैं पाइप की लेंथ, और मैक्सिमम बड़े से बड़ा पाइप की लेंथ कितना रख सकते हैं। तो अब छोटा देखो कौन सा भी ऐसी रहने दो, थ्री मीटर रखना समझो मिनिमम। हर कंपनी वाले के मैनुअल में यही लिखा हुआ रहता है कि मिनिमम पाइप की जो लेंथ है वो थ्री मीटर्स रखना है। अब थ्री मीटर रखने का रीज़न क्या है अपने को बोले तो जो गैस सर्कुलेशन है ना, अगर थ्री मीटर से कम में रखे तो प्रॉब्लम आ जाता अपने को, क्योंकि जो है थ्री मीटर से कम रखे तो जो अपने को लिक्विड जाता ना, लिक्विड जो है डायरेक्ट अपने को कंप्रेसर में चले जाता। अब कभी कुछ प्रॉब्लम आ गया बोले तो थ्री मीटर अपने को अगर पाइप रहा समझो, थ्री मीटर रहने की वजह से जो इसका सर्कुलेशन है ना गैस का परफेक्ट होता है अपने को। लेकिन थ्री मीटर से कम रख दिए बोले तो गैस कभी लिक्विड फॉर्म में रहा बोले तो रिटर्न सीधा कंप्रेसर में लिक्विड चले आता, जाने की वजह से प्रॉब्लम आया था अपने को, कंप्रेसर जा सकता। और मैक्सिमम कितना रखना है अपने को, तो अब उसके जो है तीन शकला बनते, मतलब मैक्सिमम पाइप की लेंथ रखने के लिए अपन को तीन सूरतों में अलग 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 साइज रहता समझो। फर्स्ट तो जो है इंडोर और आउटडोर अपना सेम फ्लोर पे है, मतलब ग्राउंड फ्लोर पे इंडोर है और ग्राउंड फ्लोर पे आउटडोर है, तो उसकी पाइप लेंथ कितना रखना है उसके लिए अलग रहता है पाइप साइज। और जो है अपना इंडोर ऊपर लगे हुआ है, ऊपर के फ्लोर पे इंडोर है, उसका आउटडोर अपने को नीचे के फ्लोर पे लगे हुआ है, तो उसकी पाइप लेंथ कितना रखना है उसके लिए अलग मेजरमेंट है। और एक एक जो है इंडोर अपना नीचे के फ्लोर पे और उसका आउटडोर जो है टेरेस पे लगा रहे अपन, तो उसमें पाइप लेंथ कितना रख सकते हैं अपन मैक्सिमम पाइप लेंथ। तो तीनों देखेंगे, एक छोटा सा डायग्राम बनाता हूँ मैं, डायग्राम बना के डायग्राम के ऊपर बताता हूँ। अब ये मैक्सिमम पाइप लेंथ भी अपने को कहीं को इंपॉर्टेंट है बोले तो, अगर मैक्सिमम से मतलब एक दस मीटर लेंथ है समझो पाइप की, दस मीटर से ज़्यादा बढ़ा के रख दिए अपन बोले तो उसके अंदर प्रॉब्लम आया था, कंप्रेसर की पंपिंग जा सकती है, मतलब उतनी ऊपर तक उन्हें गैस नहीं फेंक सकता, नहीं फेंक सकने की वजह से क्या होता, कंप्रेसर के ऊपर लोड पड़ के पंपिंग चले आती उसकी, समझ गए ना। नया नया एसी इंस्टॉल करे वक्त तो तुम कितना भी पाइप लॉन्ग रख लो चलता हो, लेकिन थोड़े दिनों में हल्लू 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 उसके पंपिंग पे जो है असर पड़ के कंप्रेसर की ताकत चले आती, उसके बाद मशीन चेंज करना पड़ता। और जो है अपन मिनिमम लेंथ से जो है कम रख दिए, मतलब तीन मीटर से अपन कम में लगा दिए मशीन, या जो है मैक्सिमम जितना लेंथ था मशीन का उससे ज़्यादा में लगा दिए, तो आजकल जो है अपने कंप्रेसर में वारंटीज़ जो है देखने को मिल रहा है पाँच साल के, दस साल के, आठ साल के, तो ये वारंटीज़ भी अपने को नहीं आते समझो। कंप्रेसर में अगर प्रॉब्लम आ गया चले गया तो आके कंपनी वाले ये इंस्पेक्शन करते कि इंस्टॉल कैसा हुआ मशीन, अपना पाइप की लेंथ जो है कितना रखे, और अगर परफेक्ट रहा तो अपने को कंप्रेसर उन लोगों की वजह से प्रॉब्लम आया बल्कि। लेकिन जो है इंस्टॉलेशन करते वक्त कुछ भी अपन ऐसा पाइपिंग में घोल कर दिए समझो, तो अपने के ऊपर आया था वो कंप्रेसर जो है वो ला नहीं देते, क्लेम नहीं होता समझो कंप्रेसर वारंटी में। तो खैर जो है अपन मैक्सिमम कैसा है देखेंगे उसकी लेंथ, एक डायग्राम बना रहा हूँ मैं। अब उसका डायग्राम कुछ इस शक्ल में बनता अपने को। अब यहाँ पे देख सकते हैं फर्स्ट शक्ल अपने को आउटडोर ऊपर है अपने को टेरेस फ्लोर पे या फिर जो है इंडोर के ऊपर के फ्लोर पे आउटडोर लगा रहे, तो इसमें अपन दस मीटर तक लेंथ रख सकते समझो।
तो इन दोनों के बीच में इंडोर से आउटडोर की जो पाइप लेंथ है ना, दस मीटर रख सकते, ठीक है ना। सेकंड में अपन देख सकते हैं इंडोर जो है अपना ऊपर के फ्लोर पे है, आउटडोर अपन नीचे ग्राउंड फ्लोर पे या फर्स्ट फ्लोर पे कहीं भी आउटडोर लगा रहे अपना, इंडोर ऊपर लगा रहे, तो इन लोगों के बीच में जो है दस मीटर रख सकते हैं, इन लोगों के बीच में भी। अब थोड़े लोग यहाँ बोलते सेफ्टी के लिए सात मीटर रखे तो बेहतर रहता बोलते। अब इसका रीज़न क्या है, अब ऊपर यहाँ पे रखे तो दस मीटर रख रहे हैं, यहाँ पे जो है सात मीटर कहीं को, इससे तीन मीटर कम कहीं को रख रहे बोले तो आउटडोर अपना नीचे है, इसकी वजह से क्या होता, जब गैस इसको ऊपर फेंकने का रहता ना तो कंप्रेसर के ऊपर लोड पड़ के कंप्रेसर में प्रॉब्लम आ सकते समझो। तो दस मीटर तक इसको गैस फेंकना पड़ता ऊपर तक, समझ गए ना। तो इसलिए जो है आउटडोर को नीचे लगाए वक्त सात मीटर रखे तो बेहतर रहता, दस मीटर पे ही रख सकते समझो, प्रॉब्लम नहीं है। बहुत सारे मशीनों में जो है वो लगा अपने को मैनुअल्स देते हैं ना, उसमें लिखे हुआ रहता। ये खैर मेरे पास एक मैनुअल भी है, उसमें भी देखेंगे अपन। अब यहाँ पे जो है दस मीटर यहाँ पे रखे अपन कहीं को बोले तो आउटडोर तो ऊपर है अपना, ऊपर से गैस नीचे फेंकने में कुछ भी उसको तकलीफ नहीं होती समझो, फिर रिटर्न चढ़ जाता है गैस, उसमें प्रॉब्लम नहीं है कुछ भी। वेपर गैस रहता ना अपने को, लिक्विड रहा बोले तो लिक्विड में जो है थोड़ा ज़्यादा लोड लगाना पड़ता। अब यहाँ पे जो है आउटडोर से जब अपन को उन्हें इंडोर को ऊपर फेंकेंगे तो दस मीटर तक फेंक सकता है नॉर्मल, उससे ज़्यादा भी लगा सकते हैं अपन, लेकिन जो है कंप्रेसर पे फिर लोड पड़ता है, कंप्रेसर ख़राब होने के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं अपने को। और एक एक जो है सेम फ्लोर पे अपन इंडोर और आउटडोर लगा रहे तो पंद्रह मीटर तक लगा सकते समझो। मतलब बाज़ कैसा रहता अपने को बाज़ साइडों पे जो है रिसेप्शन पे एसी लगे हुआ रहता, उसका आउटडोर बैक साइड पे रहता, तो लंबी पाइपिंग डालते तो पंद्रह मीटर डाले तो अपने को सेफ रहता, आराम से चलता समझो, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आता। तो खैर मेरे पास एक डायग्राम भी है, उस पर भी देख लेंगे। मेरे पास डाइकिन के मशीन का डायग्राम है एक। तो रिसेंटली अपन कैसेट एसी इंस्टॉल करे थे, तो उसके साथ अपने को मैनुअल आया था, मैनुअल के साथ ये पेपर था। इसके अंदर देख सकते हैं यहाँ पे यूनिट का नंबर है अपने को, मतलब कितने टन का है, इसमें ऐसा नंबर लिखे हुए रहते समझो कैसेट एसी के। तो इसमें अपने को यहाँ पे देख सकते हैं standard pipe length 7.5 metre बोल के है, तो मतलब एसी के साथ 7.5 मीटर पाइपिंग डालना ही डालना है अपने को। फिर मैक्स पाइप लेंथ बोल के है, मतलब मैक्सिमम कितना रख सकते हैं अपन, 20 मीटर रख सकते हैं एसी के साथ, ठीक है ना। इंडोर से आउटडोर तक 20 मीटर तक रख सकते हैं अपन। फिर इसमें से 20 मीटर में से चार्जलेस लेंथ, चार्जलेस लेंथ मतलब अब इसमें से गैस कितने में नहीं डालना अपन, 7.5 मीटर जो रखते हैं ना अपन पाइप, उसमें गैस डालने की कुछ भी ज़रूरत नहीं है। फिर 7.5 मीटर के ऊपर अगर कुछ भी अपन पाइप लेंथ बढ़ा रहे तो अब इसके अंदर जो है एक मीटर को 20 ग्राम गैस डालने का रहता, ठीक है ना। जो अपन 7.5 मीटर तो कुछ भी गैस अपने को डालने की ज़रूरत नहीं है, एसी के अंदर जो कंप्रेसर में गैस आती है कंपनी के साथ उसी से अपना एसी चल जाता। लेकिन जो है 7.5 मीटर के साथ अपन और ऐड कर रहे बोले तो अगर अपन 8 मीटर अब कर दे रहे समझो तो 0.5 मीटर अपने को बढ़ गया, तो उसके हिसाब से अपने को 10 जो है 10 ग्राम गैस डालना पड़ता। अगर पूरा एक मीटर बढ़ गया बोले तो फिर बीस ग्राम डालना पड़ता। खैर यहाँ पे देख सकते हैं और एक एक साइड में लिखे हुआ है height difference maximum ten metre, मतलब ये तो जो है बीस मीटर अपने को इंडोर से आउटडोर सेम फ्लोर पे रहा तो बीस मीटर रखना है। लेकिन अपने को अब हाइट का मसला आ गया, मतलब अपन हाइट ऊपर रख रहे या हाइट नीचे रख रहे मशीन का, अब यहाँ पे मैक्स हाइट डिफरेंस आ गया तो अपन आउटडोर चाहे ऊपर लगाओ चाहे आउटडोर नीचे लगाओ, ग्राउंड फ्लोर पे आउटडोर लगा के उसका जो है इंडोर ऊपर सेकंड फ्लोर पे थर्ड फ्लोर पे रखो तो उसकी लेंथ जो है अपन दस मीटर तक उठा के रख सकते समझो हाइट, ठीक है ना। चाहे आउटडोर अपन ऊपर लगा के इंडोर नीचे के फ्लोर पे लगा रहे तो भी सेम दस मीटर रख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है ना। इसमें समझ में आ गया होगा। इसी जो है अपने को एसीओ के साथ मैनुअल्स आते हैं, उसमें देख लिए तो क्या है कौन सा मॉडल है, उसमें अपन कितना गैस डालना, फिर कितने मीटर पाइप अपन मैक्सिमम रख सकते हैं, और मीटर के हिसाब से कुछ पाइप अगर बढ़ गया तो उसमें कितना गैस डालना, उसमें पूरा लिखा हुआ रहता है। एक बार इस पर नज़र मार लिए तो समझ में आता। खैर एक मोटा मोटा हिसाब बोले तो ये चाहिए, देखो मिनिमम से मिनिमम अपन एसी की लेंथ जो है तीन मीटर रखना, कौन सा भी एसी रहने दो। अब वो तो अपने को बड़ा कंप्रेसर है इसलिए बोल के अपन को सेवन पॉइंट फाइव मीटर रखो बोल के बोल रहे हैं, कैसेट एसी है ना। तो खैर ये छोटे अपन स्प्लिट एसियाँ वगैरह जो लगाते हैं नॉर्मल, उसमें तो जो है मिनिमम से मिनिमम तीन मीटर रखना, नहीं बोले तो जो है लिक्विड एसी में जाके प्रॉब्लम्स आ सकते हैं। और उसके अंदर तो जो है अपने को लिक्विड के लिए डायरेक्ट कंप्रेसर में नहीं जाना बोल के, कंप्रेसर के बाद जो एक्यूमुलेटर लगे हुआ रहता उसके अंदर जो है अपने को लिक्विड जाके उन्हें वेपर बन के निकलता। लेकिन जो है पाइप इतना छोटा लगा दे रहे कि उसको मौका ही नहीं मिल रहा लिक्विड बनने के, लिक्विड से वेपर में तब्दील होने का मौका ही नहीं मिल रहा, तो क्या होता जल्दी जल्दी वैसे कंप्रेसर में जाके अंदर ही चले आता समझो। तो एक ही बार में कंप्रेसर में लिक्विड चले गया बोले तो ख़त्म हो जाता। तो इसलिए जो है मिनिमम से मिनिमम तीन मीटर तो रखना ज़रूरी है अपने को एसी में, इंडोर से आउटडोर कौन से भी एसी का मैनुअल पढ़ लो उसके अंदर तीन मीटर बोल के रहता ही रहता। अब मैक्सिमम अपन पाइप लेंथ कितना रख सकते हैं इंडोर से आउटडोर, अगर अपने को इंडोर और आउटडोर दोनों सेम फ्लोर पर रहे तो पंद्रह मीटर तक लंबा रख सकते हैं पाइप, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है, आराम से चलता, ठीक है ना। आप पंद्रह मीटर रख रहे बोले तो इसमें जो है साढ़े सात मीटर तक कुछ भी गैस डालने की जरूरत नहीं है। इसके ऊपर जो अपन पाइप बढ़ा रहे उसमें जो है एक मीटर को बीस ग्राम डालना, या फिर इसकी मैनुअल पढ़ लेना, मैनुअल में लिखे हुआ रहता समझो, हर एसी का अलग अलग रहता। और अगर अपन इंडोर ऊपर लगा रहे और आउटडोर उसका नीचे रहा तो सेफ्टी के लिए सात मीटर लगाए तो बेहतर रहता, दस मीटर तक भी लगा सकते समझो, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। और अगर अपना आउटडोर ऊपर के फ्लोर पे है और इंडोर उसके नीचे के फ्लोर पे लगा रहे तो दस मीटर तक उसकी पाइपिंग रख सकते हैं। और इसके अंदर जो है एक यू बना के रख लिए तो मतलब देखे होंगे रिसेंटली दूसरे वीडियोस में मेरे, इसके अंदर यू बना के डालते हैं, मतलब आउटडोर से जो अपना पाइप आता डायरेक्ट इंडोर में कनेक्ट करके जहाँ पे होल में से अपने को पाइप इंटर होता ना, वहाँ पे एक यू बना के रख दिए तो उसमें जो है अपने को दो सेफ्टियाँ हो जाती। एक तो जो है कुछ भी बारिश वारिश का पानी अपने को मशीन में नहीं आता अंदर पाइपिंग के जरिए, दूसरा जो है अपने को कुछ भी अगर ऑयल आउटडोर ऊपर लगाए ना, आउटडोर ऊपर लगाए तो क्या है इसका ऑयल कभी कभी अपने को थोड़ा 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 नीचे आ जाता, तो जो है अगर यू बना के रखे समझो टेम्परेचर के जरिए आउटडोर में चले आता समझो, तो अपने को इंडोर में आके चौक नहीं होता, कुछ भी रेफ्रिजरेंट अपने को चौक होने के प्रॉब्लम्स नहीं आते। आई होप के समझ में आ गया होगा कितना पाइप लेंथ लगाना है, कहीं को लगाना है। तो वीडियो पसंद आया तो लाइक करो, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करो, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करो, ठीक है। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।